है राजमोहन आप देख रहे हैं बिहारी नीज, बिहार स्वास्ट व्भाहग ने भिहार का कॉरोना अपडेट 14 अगस्त का यानि आज का जारी कर दिया है जो आकरे साजा किया है और जो जानकारी उन्होंने दी है वो आपके लिए और बिहार के लिए थोड़ी राहत भड़ी है क्योंकि काफी दिनों बाद बिहार में कुरोना के नए मामलों की मिलने की संख्या 4,000 नहीं 3,000 नहीं बलकि 2,000 के पास पहुँच गई यह एक लाग 4,093 पर पूरे बिहार में एक नज़र डालीजिए कि किस जीले से पिछले 24 घंटे में कितने संक्रमीत मरीज मिले हैं उस पर अररिया 19, अरवल 21, ओरंगाबाद 113, बांका 19, बेगुसराय 54, भागलपूर 177, भोचपूर 52, बक्सर 46, दर्भंगा 35, इस्टचंपारण 96, गया 15, गोपाल गंज 71, जमुई 28, जिहानाबाद 28, कैमूर 6, कटिहार 13, खगरिया 30, किशन गंज 13, लकिसराय 36, मद्यपूरा 35, मदुबनी 127, मुंगेर 50, मुजफरपूर 97, नालंदा 90, नवादा 18, पटना 23, पुर्निया 12, रोतास 35, सहरसा 97, समस्तिपूर 37, सारं 74, सिकपूरा 33, सीवहर 7, सितामडी 78, सिवान 28, शुपल 34, वैसाली 57, वेस्टचंपारण 81, इस्तरपूरे बिहार में, पिछले 24 गंडे में, 217, संक्रमित मरीज मिले, आकरो पर नज़र डालने के बाद, थोड़ी रहत मिलती है, कि चलिए, एक लाग के जाच में, अगर मामला 2000 के आसपास पहुंच रहा है, तो यह अच्छी ख़वरा, पहले जो थी, बिहार में, वो 10,000 के जाच में, मामला 3000 च जहां पर एक दिन में, मामला 100 के ऊपर गया है, और अंगाबाद, भागलपूर, पटना और मदुबनी वो जीले हैं, जहां पर मामला 100 से ज्यादा काया है, वहीं पटना में, काफी दिनोबाद, मामला 300 के नीचे पहुंच चुका है, वहीं दो ऐसे भी जीले है, कैमूर और गिरावट दर्जो रही है, लेकिन विपक्च के नेता तेजश्वी यादो का बयान कुछ अलग है, उन्होंने कल भी एक बयान ट्विट किया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि पहले बिहार में 10,000 जाच हो रहे थे, उसमें भी मामले 2-3,000 आ रहे थे, और आज भी 1 लाग अभी बिहार में अर्ध जाय एक इटीव केसों कि तो 35,000 के आस पर